काश्वणी बोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचर नमस्कार समाचरों के साथ मैं प्रशांत सेंगर पहले मुख्य समाचर केंदर सरकार और किसान संगठनों के बीच आज होने वाली वारता अब कल होगी समल योजना में प्रदेश के 10,000 से अधिक हेति गराहियों को मिलेगी 224 करोड रुपई की साहता मद्प्रदेश के हर्दा और मंदसौर में मुर्गियों में मिला बर्ड फिलो का वाइरस पुल्टरी पक्षियों को मारने के लिए दलते नाथ और अमर कंटको परिटन स्थल के रूप में विक्सित करने के लिए 49.98 लाख रुपई की केंदर निदी मंजूरी और अब समझे है रविस्तार से केंदर सरकार और किसान संगठनों के परतिनितियों के बीच आज होने वाली पूर्वी निर्धारित वारता अब कल नई दिली में होगी प्रिशी मंत्राले दोरा कल देर रात जारी एक वक्त तव्य में मंत्राले ने नई कायरक्रम की पुष्टी की है और किसानों के मुद्दे सुल जाने के लिए सरकार की परतिबत तत दोहराई है इस बीच प्रदरशन कर रहे किसानों की शिकायतों को सुनने के लिए उचितम नियाले दौरा नियुक्त पैनल आज अपनी पहली बैठक करेगा शीश अदालत ने इस महीने की 11 तारीख को तीन क्रिशी कानूनों के कारेन वाइन पर रूक लगा दी थी इन कानूनों के खिलाफ किसान संग राजधानी की सीमाओं पर विरोध प्रदरशन कर रहा है इस गतिरोध को हल करने के लिए चारसदस्य पैनल भी नियुक्त किया गया था मुक्यमंत्री शिवराजी सिंग्चोहान आज आज आपका संबल आपकी सरकार कारिक्रम में संबल योजना के 10,285 हितिग्राहियों को अनुग्रह साहता राशी का वितरन करेंगे इन हितिग्राहियों के खाते में राजधी स्तर से 224 करोड आनलाइन अंत्रित किये जाएंगे श्री चोहान भूपाल के मिन्ट हाल में आज दो पहर इस कारिक्रम का शुभारम करेंगे कारिक्रम का सीधा प्रसारन होगा जिसमें विभिन जिलों से मंत्री, जन प्रतिनिधी, अधिकारी और संबल योजना के हितिग्राहि शामिल होंगे कारिक्रम के माध्यम से 51 जिलों के हितिग्राही लाभन वित होंगे वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने कल राज्यों और केनर शासित प्रदेशों के वित्त मंत्रियों के साथ बजेट पूरवे विचार विमश किया वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम सायजित बैठक में राज्यों और केंडर शासित प्रदेशों के मुख्य मंत्री उप मुख्य मंत्री राज्यों के वित्त मंत्री और वरिष्ट अधिकारियों ने भाग लिया वित्तमंत्री ने सहकारी संगवाद के महत पर जर देते हुँ एंगित किया कि केंदर सरकार ने रज्जों और כेंदर शास्थ प्रदेशों को कोरोना महामारी का सामना करने में मजबथी समर्थन दिया है अधिकांश राज्यों ने महमारी के संकटकाल में रिंड लेने की सीमा बढ़ाने और एक के बाद एक रिंड उपलब्द कराने जैसी वित्ती मदद के लिए वित्त मंत्री को धन्यवाद दिया इस दोरान राज्यों और के इन रिशासित प्रदेशों ने बजट में शामिल करने के लिए कई सुचाव भी दिये दतिया के समाच से भी बलदेव राज ने कोविड नाइंटीन के खलाफ चलाए जा रहा है जा नांदोलन का समर्थन करते हुए लोगों से जारी गाइडलाइन का पालन करने की अपील की है ये समाचार आप आकाश्मानी भूपाल से सुन रहे हैं हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के नुसार सुन सकते हैं ये समाचार बलेटिन, योट्यूब, टुटर और फेस्बुक पर AIR News भूपाल पेज पर सुने जा सकते हैं इसके लाबा आप हमारी वेबसाइट newsonair.com पर या AIR News आप पर भी समाचार सुन सकते हैं इस ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का समाचारों में स्वागत है मचसपालन, पशुपालन और डेरी मंत्राले ने कहा है कि पाँच राज्यों में, पोल्ट्री पक्षियों में और नो राज्यों में, कवों, प्रवासी पक्षियों और जंगली पक्षियों में evian influenza प्हल्ने की पुश्टी हुई है और इस बारे में आवशक कारवाही के लिए परामषजारी किया गया है मंतलाल ने कहा है कि दिल्ली के 30 हजारी में पक्षी के नमूनों में भी evian influenza की पुश्टी हुई है उधर महाराष्च में तोरित कारवाही टीम तयार की गई है सभी के दौरा गंभी रूप से प्रभावित स्थानों पर पोल्टरी पक्षियों को मारने का काम चल रहा है इसके लवा मदप्रदेश के हर्दा और मंदस और तथा चत्तीस गढ़ के बालोद जिले में भी पोल्टरी पक्षियों के एवियन इन्फ्लूएंज जैसे ग्रस्त एक किलोमेटर के दायरे में पक्षियों को मारने के लिए दल तेनात किये गए है हर्याना के पंचकुला में संक्रमन ग्रस्त पोल्टरी में पक्षियों को मारने का काम जारी है मंतराले ने कहा है कि देश में बढ़ फिलू संक्रमन वाले क्षेतरों में इस्तितीकी निग्रानी के लिए गटित केंद्री टीम प्रभावित इस्थलों पर जा रही है स्वास्तु मंत्राले दौरा टीका करण के संबन में सही जानकारी के लिए प्रश्णोत्तरी के शिंखल अतयार की गई है जिसकी जानकारी हम समय समय पर आपको अपने बुलेटिन में दे रहे हैं इस करम में आज का प्रश्ण है कि सब को एक साथ कोविट का टीका लगाए जाएगा इस प्रश्ण का जवाब होगा भारत सरकार ने टीके की उपलबदिता को ध्यान में रखते हुए टीका करण के लिए प्रात्मिक्ता वाले समों की पहचान की है ये वह समों हैं जिन है संक्रमन का सबसे ज़दा खत्रा है इसलिए इनने पहले टीका लगाए जाएगा प्रात्मिक्ता वाले इन समों में पहले नमबर पर स्वास्त कर्मी और अगरिम पंक्ती में तैनात कारी करता है दूसरे नमबर पर 50 साल से उपर की उमर वाले लोग और गंभीर बीमारियों से जूज रहे 50 से कम उमर वाले लोग शामिल हैं केंदर सरकार के परिटन मंतराले द्वारा प्रसाद योजना के अंतरगत मा नरमदा के उद्गम इस्थल अमर कंटक में विकासकारियों के लिए 49 करोड 98 लाक रुपे सुईक्रित किये गए हैं। इससे अमर कंटक में मा नरमदा तटका सुंदरी करण किये जाएगा। प्रद जल शुद्धिकरन के लिए वाटर फिल्टर लगाए जाएगा और इसमें 38,23,000 रुपे की लगत आएगी। शिक्षा मंतरी रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा है कि नई राश्ट्री शिक्षा नीती छात्रों की आकंग्शाओं को पूरा करने की दिशा में एक अनूठा म प्रोच्ष परदान करेगी। उन्होंने कहा कि इस नीती से चात्रों में वेगयनिक सुभाव को बढ़ावा मिलने के साथ ही उने व्यावसाइक गतिविदो के लिए भी प्रोचसाहन मिलेगा। नई दिली में केंद्रिय विद्ध्द्या लेके चात्रों के साथ बास्चीत में श्री निशंक ने कहा कि राश्ट्री शिक्षा नीती समगर मुल्यांकन प्रिक्रिया बनाईगी इस नीती से छात्रों को हरक्षेत्र में आत्म निर्भर बनने के लिए तैयार होने में मदद मिलेगी उन्होंने कहा कि कोविड ने नई चुनोतियां पेश की हैं लेकिन दे इन विपढ़न मंच द्वारा ये उत्पाद उपलब्द कराए जाएंगे केंद्रिया पेट्रोल मंत्री धर्मेंदर प्रधान ने कल बैतूल जिले के जामठी में भारत भारती प्रात्मेग विद्याले भवन और इंडियन ओयल कार्परेशन के साहियोग से निर्मित बायो 224 करोड रुपे की साहिता मदप्रदेश के हरदा और मनसौर में मुर्गियों में मिला बढ़ फिलू का वाइरस पूल्टरी पक्षियों को मारने के लिए दलते नाद और अमर कंटक को पारिटन इस्थल की रूप में विक्सित करने के लिए उनचास करोड 98 लाख रुपे क केंदर ने दी मन्जूरी इस बॉलेटिन के अंत में एक अपील हमेशे ध्यान रखें मास्क और दो गज की दूरी हाथ धोना भी है जरूरी नमस्कर